पत्नी कोई प्रॉपर्टी नहीं है जिसे पती के साथ रहने के लिए मजबूर किया जाए पत्नी एक महिला है और उसे भी अपना जीवन अपनी मर्जी से जीने का दिकार है महिला दिकारों पर ये टिपड़ी आई है देश की सर्वोच अदालत से जहां एक केस की सुनवाई करते हुए कोट ने स्ताफ कर दिया कि कोई भी पती पत्नी पर दबाफ नहीं बना सकता और अपने साथ रहने के लिए उसे मजबूर नहीं कर सकता दरसल एक महिला ने पती पर प्रतारित करने का आरोप लगाते हुए सुप्रीम कोट में आपराधी केस तायर किया था जिस पर सुनवाई करते हुए जस्चिस मदनवी लोकुर और दीपक गुपता की पीट ने कहा कि पत्नी चल संपत्ती या कोई वस्तू नहीं है जिसे पत्ती अपने साथ रहने पर मजबूर करे पत्ती को कोई अधिकार नहीं है कि वो पत्नी पर दबाव बनाए उसे साथ रहने के लिए कहे दरसल इस केस में महिला ने आरूप लगाया था कि उसका पत्ती चाहता है कि वैं उसके साथ रहे लेकि मैं आउस के साथ नहीं रहना चाहती इस पर कोट नहीं है सकत टिपड़ी की साथ ही कोट ने पती को फटकार लगाते हुए कहा कि आप इतने गैर सिमिधार कैसे हो सकते हैं महिला के साथ चल संपती की तरा वेव हार कर रहे हैं महिला कोई वस्तू नहीं है आपको पतने के साथ रहने के अपने फैसले पर दुबारा विचार करना चाहिए दिबिलाइफ के रिपोर्ट